तो गाइज आज के वीडियो में हम दो वे प्रोटीन को कंपेयर करेंगे। उन दोनों वे प्रोटीन का नाम है MuscleBlaze FUELONE chocolate और MyFitFuel 80 chocolate caramel. तो ये दोनों जो वे प्रोटीन है ये फ्लेवर्ड वे प्रोटीन है, दोनों ही कॉन्सेंट्रेट बेस्ड वे प्रोटीन है और दोनों ही लगभग सेम बजट में आते हैं। तो बहुत सारे बायर्स को जो है कंफ्यूजन है कि सर इन दोनों वे प्रोटीन में से अगर हमें चुनना हो तो हम कौन सा वे प्रोटीन लें। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक कंपैरिजन वीडियो बना देता हूं और आप लोगों को अपना ओपिनियन बता देता हूं। तो गाइस सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ब्रांड के इंट्रोडक्शन के साथ। तो MUSCLEBLAZE ब्रांड की बात करूं तो MUSCLEBLAZE एक दिल्ली बेस्ड ब्रांड है जो कि 2012 में एस्टैब्लिश हुआ था। MUSCLEBLAZE की पेरेंट कंपनी का नाम है ब्राइट लाइफ केयर, जो कि हेल्थ कार्ट एक ऑनलाइन न्यूट्रिशन सेलिंग वेबसाइट है, उसे भी ओन करता है। और बात करूं अगर MUSCLEBLAZEFUELONE के मैन्युफैक्चरिंग के बारे में, तो MUSCLEBLAZE वालों ने अपने FUELONEWHEYPROTEIN की मैन्युफैक्चरिंग आउटसोर्स कर दी है जियॉन लाइफ साइंसेस को और सेपियन लैब्स को। जियॉन लाइफ साइंसेस की बात करूं तो जियॉन लाइफ साइंसेस 30 साल से भी ज़्यादा पुरानी कंपनी है, काफ़ी बड़ी, काफ़ी रेप्यूटेड कंपनी है ये। आ, ये लोग बहुत सारे इंटरनेशनल ब्रांड्स के लिए वे प्रोटीन भी बनाते हैं, जैसे कि जीएनसी हो गया, लेब्राडा हो गया, इनफैक्ट हिमालय जो कि इंडियन कंपनी है उसके लिए भी ये लोग वे प्रोटीन बनाते हैं। बात करूं सेपियन लैब्स की, तो सेपियन लैब्स जो है ईयर 2000 में एस्टैब्लिश हुई थी भारत में और इनके जो बड़े क्लाइंट्स हैं जिनके लिए ये वे प्रोटीन बनाते हैं वो हेल्थ कार्ट और MUSCLEBLAZE ही हैं। तो गाइस ये हो गया MUSCLEBLAZE का इंट्रोडक्शन। अब हम जल्दी से कवर कर लेते हैं MYFITFUEL का भी इंट्रोडक्शन। तो MYFITFUEL जो है ये भी एक दिल्ली बेस्ड कंपनी है। ये एस्टैब्लिश हुई थी भारत में ईयर 2013 में। आ, इनका जो वे प्रोटीन है वो मैन्युफैक्चर करता है द न्यूट्रिशन नाम की एक कंपनी जो कि हिमाचल प्रदेश बेस्ड कंपनी है। ये जो कंपनी है द न्यूट्रिशन, इनकी जो वेबसाइट है वो अंडर मेंटेनेंस है, इसलिए इनके बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन तो मैं निकाल नहीं पाया हूँ, पर जितनी भी इंफॉर्मेशन मुझे मिली है उससे मुझे ये समझ में आता है कि ये जो कंपनी है द न्यूट्रिशन, ये लोग मेनली अपनी ही ब्रांड के लिए, अपने ही कंपनी के लिए प्रोडक्ट्स बनाते हैं। अगर किसी और कंपनी के लिए प्रोडक्ट बनाते हैं तो वो है MYFITFUEL। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे हमने इंट्रोडक्शन पार्ट जो है बहुत ही जल्दी खत्म कर दिया है। अब हम जल्दी से बात करते हैं इंग्रेडिएंट्स पे। तो दोनों ही ब्रांड के इंग्रेडिएंट्स आप लोगों को मेरे स्क्रीन पर दिख रहा होगा। लेबल पढ़ के आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आप बस ये जान लें कि दोनों के दोनों जो वे प्रोटीन है वो एक concentrate based flavoured whey protein है और दोनों ही वे प्रोटीन ने ये डिस्क्लोज नहीं किया है कि इन्होंने कौन सा लेसिथिन यूज किया है अपने वे प्रोटीन के मिक्सेबिलिटी को प्रमोट करने के लिए। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं न्यूट्रिशनल फैक्ट्स के बारे में। तो न्यूट्रिशनल फैक्ट्स भी आप लोग मेरे स्क्रीन पे देख सकते होंगे। कंपनी क्लेम के हिसाब से हम बात करें तो MUSCLEBLAZEFUELONE आपको ऑफर करता है 73% प्रोटीन ड्राई बेसिस पे, जबकि MYFITFUEL अपना प्रोटीन डिक्लेयर करता है ड्राई बेसिस पे भी और एज is basis पे भी। ड्राई बेसिस पे जो है MYFITFUEL chocolate caramel आपको ऑफर करता है 74% प्रोटीन और एज is basis पे ये आपको ऑफर करता है 69% प्रोटीन। बात करें इन दोनों वे प्रोटीन के फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में तो देखिए गाइस दोनों के दोनों ब्रांड ने ये डिस्क्लोज नहीं किया है कि ये कौन से फिल्ट्रेशन मेथड से अपने प्रोडक्ट को फिल्टर करते हैं, पर क्योंकि ये दोनों ही कॉन्सेंट्रेट बेस्ड वे है इसलिए नेचुरल मेथड से ही इसे फिल्टर किया जाता होगा, क्योंकि जो केमिकल मेथड है आयन एक्सचेंज वो मेजरली वे प्रोटीन आइसोलेट में यूज होता है, और क्योंकि ये दोनों कॉन्सेंट्रेट बेस्ड वे है इसलिए नेचुरल फिल्ट्रेशन मेथड से ही इन्हें फिल्टर किया गया होगा। बात कर लेते हैं गाइस टेस्ट के बारे में भी। तो देखिए जिस प्राइस सेगमेंट में ये दोनों प्रोडक्ट्स आते हैं आपको टेस्ट में कोई भी शिकायत नहीं होगी। MUSCLEBLAZEFUELONE chocolate भी ठीक है और MYFITFUEL chocolate caramel भी ठीक है। अपने प्राइस को ये लोग फुल्ली जस्टिफाई करते हैं। मेरे ओपिनियन में मुझे MUSCLEBLAZEFUELONE chocolate का टेस्ट स्लाइटली बेटर लगा, ऐसा नहीं बहुत ज्यादा बेटर लगा, बट हाँ स्लाइटली बेटर लगा as compare to MyFitFuel chocolate caramel. बात करें सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में तो आप MUSCLEBLAZEFUELONE की सर्विंग साइज एक्यूरेसी मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं। मसल ब्लेज क्लेम करता है अपने लेबल पे कि इनका जो सर्विंग साइज है वो वन लेवल स्कूप है 33 ग्राम्स का, और मेरे किचन वेइंग स्केल में इनका सर्विंग साइज एक्यूरेट आता है। पर बात करें अगर MYFITFUEL की तो MYFITFUEL अपने लेबल पे क्लेम करता है कि इनकी सर्विंग साइज हीपिंग स्कूप है 32.8 ग्राम्स की, मेरे किचन वेइंग स्केल पे वो इनएक्यूरेट आया है, 38 ग्राम्स आया है। बात करूं मिक्सेबिलिटी के बारे में तो मिक्सेबिलिटी गाइस दोनों ही प्रोडक्ट की अच्छी है। 15 से 20 सेकंड में आपको स्मूथ और लम्फ्री शेक मिल जाएगा। बात करते हैं गाइस अब मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट के बारे में, तो मैंने आ, इन दोनों प्रोडक्ट का सैंपल रिसेंटली ही दिया था अपने लैब टेस्ट अपने लैब लेबोरेटरी में, जो कि एन ए बी एल अक्रेडिटेड और F S S A I certified है। और मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार MUSCLEBLAZE की पर सर्विंग में आपको ड्राई बेसिस पे मिलेगा 23 ग्राम्स प्रोटीन और MYFITFUEL chocolate caramel की पर सर्विंग में आपको ड्राई बेसिस पे मिलेगा 22.5 ग्राम्स प्रोटीन। यहां पे मैं सिर्फ ड्राई बेसिस पे ही आपको रिजल्ट बता रहा हूं, एज इस बेसिस पे कंपेयर इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि MYFITFUEL जो है वो ड्राई बेसिस और एसिड बेसिस पे दोनों डिक्लेयर करता है, पर MUSCLEBLAZE सिर्फ ड्राई बेसिस पे ही डिक्लेयर करता है और मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट भी ड्राई बेसिस पे ही है, इसलिए मैंने ड्राई बेसिस पे ही कंपेयर कर दिया है। तो ड्राई बेसिस पे मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार आपको MUSCLEBLAZE के 33 ग्राम सर्विंग साइज में मिलेगा 23 ग्राम्स प्रोटीन, जबकि MYFITFUEL chocolate caramel जिनका सर्विंग साइज भी 33 ग्राम्स का है, उनके 33 ग्राम्स के स्कूप में आपको मिलेगा 22.5 ग्राम्स प्रोटीन। तो आप मोटा-मोटा ये समझिए कि MUSCLEBLAZEFUELONE आपको 0.5 ग्राम्स प्रोटीन एक्स्ट्रा ऑफर कर रहा है मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार। आ, तो गाइज ये हमने बात कर ली लैब टेस्ट रिपोर्ट के बारे में। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इन दोनों के प्राइस के बारे में भी। तो, आ, देखिए गाइस, आ, आ, करंट सिचुएशन में जो प्राइस चल रहा है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आ, पहली बात आप ये समझें कि दोनों के दोनों जो है वन के जी के पाउच में आते हैं और दोनों में ही 30 सर्विंग्स आपको मिलते हैं। MUSCLEBLAZEFUELONE का प्राइस और MYFITFUEL का प्राइस आप लोग मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस time MYFITFUEL chocolate caramel आपको 50 रुपीज जो है सस्ता मिलता है as compare to MUSCLEBLAZEFUELONE। तो गाइज ये हमने कंपैरिजन जो है, अ, दोनों ही प्रोडक्ट से कर लिए हैं। आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन के बारे में, जो कि प्योरली मेरे ओपिनियन से है। तो, अ, देखिए गाइज, जो MYFITFUEL है और MUSCLEBLAZE है, ये दोनों ही, अ, इंडिया के, अ, काफ़ी रेप्यूटेड, काफ़ी वेल नोन ब्रांड है, जहां पे MYFITFUEL का चॉकलेट कैरमल इस टाइम 50 रुपीज़ सस्ता है, वहां पे MUSCLEBLAZE का FUELONE आपको मेरे ओपिनियन में स्लाइटली बेटर टेस्ट ऑफर करता है। और क्योंकि मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार दोनों में जो प्रोटीन डिफरेंस है वो पर सर्विंग 0.5 ग्राम्स ही पाया गया है, इसलिए मेरे, अ, अकॉर्डिंग आप दोनों में से कोई भी प्रोटीन ले सकते हैं। अ, मैं बस आपको ये रिकमेंड करना चाहूँगा कि चाहे आपको इन दोनों में से कोई भी एक प्रोडक्ट अभी चुनना हो या फ्यूचर में चुनना हो, आप बस प्राइस देखिए, जो भी आपको सस्ता पड़ रहा है आप वो ले सकते हैं। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आज का कंपैरिजन वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियोस में। अगर ऐसे ही कंपैरिजन वीडियोस आप लोगों को और देखना है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए कि कौन से दो प्रोडक्ट का कंपैरिजन वीडियो आपको चाहिए, और बहुत जल्दी मैं आप लोगों के लिए वो लेके आऊँगा। मिलता हूँ गाइज आपसे अपने अगले वीडियो में। Till then be healthy, take care and जय हिंद।